Hello guys, Namaste and Sif Young Artist के guitar channel पर आपका स्वाधत है आज हमारे lesson में हम देखने वाले हैं कि guitar पर हम strumming कैसे कर सकते हैं आपको chords बजाना होगा तो ये चीज आपके लिए बहुत जरूरी है तो बहुत interesting चीज है, चलो इसको देखते हैं तो guitar पर strumming करने के लिए mainly दो तरीके होते हैं या तो हम अपनी fingers को इस्तमाल करके strumming कर सकते हैं या फिर हम एक pick या एक plectrum को use कर सकते हैं तो सबसे पहले देखते हैं कि हम अपनी fingers को use करके strumming कैसे कर सकते हैं तो अगर आप fingers को use करना चाहते हो तो उसमें भी एक दो variation होती हैं एक दो लeg-aleg तरीके होते हैं तो वह options हमारे सपास हैं देखते हैं कि क्या-क्या है है तो सबसे पहले एक तरीका हम you ूज कर सकते हैं कि जिस अपने thumb के साथ अपने thumb को use करके strumming कर सकते हैं तो हमें क्या करना है बस फूरी स्ट्रिंग रहा है सब को दिबागमें है ऐसे आप आप यह भी सोच सकते हो कि साउंड कैसी आरी है अघर साउंड अच्छे से आरी अच्छे तरीकówार और साउंड आ रही है तो मतलब आपकी स्रामिंग अच्छी चल रही है तो बेसिकली थम को लेकर टॉप स्ट्रिंग पर रखो और वन बाइवाइवान हमें बस स्ट्रिंग को बजाना है और थम को लेकर हम ऐसे भी कर सकते हैं मेरा खुद का पर्सनल प्रेफरेंस यह होगा कि आप साइड अपने थम की जो साइड वाला पार्ट है जो ये वाला हिस्सा होता ओपर से ये वाला टॉप पार्ट ना यूजी करके हम अगर अपने साइड वाले पार्ट को यूजी करेंगे तो वह एक अच्छी कि वो साउन्न भी Director अलग ओ जातीए तो आपको ये सब तरीकों से थोड़ा सा आपको experiment करना है थोड़ा सा इसके साथ खेलना है कि आपको अपने comfort level में सबसे अच्छे क्या बैट रहा है तो वही अपने को यूज़ करना है तो side से जब हम बजाते हैं तो ऐसे यू रखके ऐसे ना रखके हमें मेरा हाथ ऐसे नहीं है ऐसा है तो थोड़ा सा रिलाक्स ज़्यादा हो जाता है और एकदम सामने की हो रहा है तो उपर नीचे ऐसे strumming करने में भी बहुत easy लगता है यह आप अपनी wrist से थोड़ा से हिला के थोड़ा wrist को lose रखके ऐसे कर सकते हो और थोड़ा सा अपने nail के हिस्से को भी आप use कर सकते हो यहां पे जैसे मैं ऊपर करता हूं इसको up strum कहते हैं तो हमें सिर्फ ऐसे कैसे strum करने सिर्फ नीचे-नीचे करेंगे तो वह पूरा तरीका नहीं है वह गलत हो जाएगा तो हमें नीचे भी सीकना है और हमें ऊपर भी स्टम करना सीखना है और अगर आपको थंब से ना करके आपको अपनी fingers को use करना है तो वो भी हम कर सकते हैं देखते हैं इसको कैसे करते हैं तो आपके बास दो-तीन option है लेकिन mainly इसका finger का action बकाइदा जादा से जादा same रहेगा तो index finger को लेके करके देखते हैं सबसे पहले कैसे कर सकते हैं अपने जो अपने थम के साथ किया था जो चीज हम कर रहे हैं वो तो सेम ही है तो बस हमें बस बजाना है ऐसे राइट नौ मैं अभी अपनी finger की tip को use करके और इसका अगयन यह advantage जैसा हो जाता है कि आप ऐसे रखके थोड़ा comfortably रखके आप ऐसे कर सकते हो ऐसे बजा सकते हो सेम चीज में अगर अपनी मिडल फिंगर से भी करना चाहूंगा तो सेम ऐसा रहेगा मैं सिर्फ अपनी finger tip का इस्तमाल कर रहा हूं और lightly पूरी strings को touch करके आपको यह नहीं करना है कि एकदम दबा के या फिर ज़्यादा effort नहीं लगाना है और आपको यह मतलब एकदम चाहूंगा यह मेरे मेरे लिए personally यह मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे मतलब naturally यह comfort zone में आ जाता है तो आप भी इसको try कर सकते हो शायद यह आपके लिए मैं क्या कर रहा हूं जब नीचे जो down strum कर रहा हूं down stroke में अपनी four finger से चारो उंगलियों से ऐसे अपने nail से बजा रहा हूं और up stroke में मैं अपने thumb के जो थम वाली उंगली का जो यह nail होता है ना उसको use करके मैं up strum बजा रहा हूं तो इसका sound मुझे personally बहुत अच्छा लगता ह है और जब हम acoustic guitar कहीं बाहर बैठ के friends में या campfire जैसी setting में करते हैं तब उसका sound बहुत अच्छा आता है क्योंकि काफी loud आता है sound और सबको clearly सुनाई भी देता है तो अब हमने देख लिया कि हम अपनी सिर्फ अपनी fingers को use करते हुए दो-तीन तरीके से कैसे बजा सकते हैं अब देखते हैं कि हम यह spectrum या फिर pick को use करते हुए strumming कैसे करते हैं तो main चीज हमें समझना है कि यह pick आपका ऐसे triangle चीज जैसे होता है ट्रैंगल जैसा शेप रहता है इसका और एक जो आपका end होगा थोड़ा सा ज्यादा लंबा और थोड़ा सा pointed होगा तो आपको वही end से बजाना है और इधर से आपको पकड़ना है तो पिक हमारा हो गया मैं ऐसे पकड़ रहा हूं जो फ्लाट हेंड है हमारा उपर वाला यहां पर वहीं पर हमें अपने थम और अपनी इंडेक्स फिंगर के साथ पकड़ना है पिक को तो मैं ऐसे यूँ पकड़ लेता हूं दोनों तरफ से पकड़ लिया मैंने और आपको इसको एकदम टाइटली कसके नहीं पकड़ना है हम यहां पर कुछ वोक आउट नहीं कर रहे हैं मैं हमेशा बोलता हूं आपको रिलाक्स होना है और कमफर्ट में आ के आपको गिटार बजाना है तो अराम से पकड़ो अदम कमफर्ट में हो और अब इसी को पकड़ कर वन बाइवन एक के बाद एक हर एक को बजाएंगे यह थीक यह एक दो बार आप इसी को करो और इसमें जब आपका थोड़ा सा कमफर्ट आ जाता है तब आप पूरी छे स्ट्रिंग्स को एक साथ बजाने की कोशिश करे कि इस टेखनीक में अडवांटेज यह है कि हलका सा इजी हो जाता है क्योंकि आपको पूरी स्ट्रिंग्स यह यही प्लेक्टरम के साथ या पिक के साथ ना पूरी एक साथ बच जाएंगे और गाइज आपको यह भी चीज हमेशा दिमाग में रखनी है कि ऐसा कोई 100% राइट या 100% रॉंग तरीका नहीं होता है एस्पेशली जब हम यह चोटी चोटी चीजों को देखते हैं कि हम पिक कैसे पकड़ रहे हैं या फिर गिटार को हम एक्जाक्ली कैसे पकड़ रहे हैं आपको ये नहीं सोचना है कि मैंने ये आर्टिस्ट को देखा था या फिर ये गिटारिस्ट को देखा था उसने ऐसे पकड़ा मुझे भी वैसे पकड़ना है आपको ये करना है कि आपको ट्राय करना है हर एक चीज जो जो तरीके मिल रहे हैं और उसके बाद आपको खुदी पर हम स्ट्रमिंग अपनी फिंगर और एक पिक को यूज करते हुए कैसे कर सकते हैं अगर आपको यह लेसन अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना और अगर आप कैसे कोई फ्रेंज है जो गिटार आपके साथ सीख रहे हैं तो उनके साथ यह वीडियो शेयर भी जरूर कर देना अगर आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे लेसन्स चाहिए गिटार पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अगर आप बैल आइकन दबाते हो तो आपको सबसे पहले हमारे फ्रेश वीडियो मिल जाएंगे और मैं आपसे नेक्स क्लास में मिलता सिर्फ यांग आटिस पे जहां पे वी नर्चर थे आटिस्ट इन यू